दोस्तों, अभी अभी नौ स्टॉक्स की तरफ से लेटेस्ट अनाउंसमेंट आया stock bonus and dividend को लेके। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है स्प्रे किंग एग्रो इक्विपमेंट। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 131 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस किया टू इस टू थ्री के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के तीन स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको दो स्टॉक्स एज अ बोनस मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपके तीन स्टॉक्स पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड स्टॉक बोनस को देने की जो एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल की। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके स्टॉक बोनस का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2536 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ट्रेंट लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1361 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। अगला स्टॉक यहाँ पे इंडसइंड बैंक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1109 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है महिंद्रा लॉजिस्टिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 376 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Reliance industrial infra limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 851 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी ऑफ अप्रैल को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है संधर टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 209 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है संवर्धना मदरसन लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 68 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मे को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर ही रहने वाला है। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है न्यूलैंड लेबोरेटरीज लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2074 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है इलेवेंथ ऑफ मे को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। तो अब इन सारी बोर्ड मीटिंग्स वाले स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो जो यहाँ पे dividend अनाउंस करने वाले हैं, because अगर जिस भी स्टॉक ने अपनी पास्ट dividend हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली ज्यादा dividend अनाउंस कर दिया उस स्टॉक में हमें शानदार रैली देखने को मिल जाएगी। इसलिए इन सारी dividend वाले बोर्ड मीटिंग के स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही नौ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.